महराश्ट्र विधानसभा का तीन दिन चलने वाला स्पेशल सेशन शनिवाव को शुरू हुआ प्रोटेम स्पीकर ने सबसे पहले सियम देवेंद्र फडनवीज दोनों डिप्टी सियम एक नाच चिंदे और अजीद पवाव ने विधायक पत की शपत दिलाई और आज सभी 288 विधायकों को शपत लेनी थी विपक्ष के सिर्फ दो विधायकी शपत ले पाए थे तब ही विपक्ष ने सेशन से वाक आउट किया शिवसेना UBT के नेता आदेत ठाक्वे ने कहा कि हमने पैसला लिया है कि हमारे विधायक आश्पत नहीं लेंगे अगर ये जनता का जनादेश होता तो लोग खुश होते और जश्ट मनाते लेकिन इस जीत का कहीं भी लोगों ने जश्ट नहीं मनाया हमें एवियम पर शक है विपक्ष के वॉक आउट पर डिप्टी सिया मजीद पवाव ने कहा कि चुनाव हुआ है और लोगों ने हमें जिताया है अभी वॉक आउट करने से कुछ नहीं होने वाला अगर उनको कुछ करना है तो चुनाव आयोग के पाईश जाना चाहिए 6 दिसंबर को विधाय कालिदास कोलंकर को विधानसभा के विशेश सत्व के लिए प्योटेम स्पीकर चुना गया था उन्हें गवर्णर सीपी राधा कुष्णन ने राजभवन में शपद दिलाई और आज उन्होंने अन्य विधाय को कुछ शपद दिलाई अगर आप देखे तो मार्कटवारी में डिमोकरिसी को मारा जा रहा है यह डिमोकरिसी को के हिसाब से माध़म से हो यहीं ज .. इसलिए यहीं ज हम यहीं बात करना चाहता है आघ नहीं नहीं लिए क्या Canon का आधर करना चाहता जन्ता के जो मन में शंका उतर देना चाहिए अभी आज जो opposition वालों ने walk-out किया है उन्का कहिना है कि EVM के बारे में किया है हमें पता नहीं लेकिन आप जैसे media के लोग ही बोलते कि कोई EVM के बारे में हुआ है कोई बोलता है और किसे कारण होआ है वहीसे तो मैंने पहली देखा है चुना हुआ है लोगों ने voter पर ने जीद के दिया है और अभी यहाँ व्हागट करके कुछ होने वाला नहीं है अगर उनको कुछ करना है तो election commission के सामने जाना चाहिए election commission के दरब से उनको अगर ऐसा लगा कि हमें नहीं मिल रहा है तो उन्होंने court के वहाँ चाहिए ऐसा उनका काम है नहीं एकूशन जब वो बाहर जाते थे थे तब मैने पूछा कि क्यों जा रहें, लेकिन सीनियर कोई नहीं था, इसलिए किसी ने बताया नहीं कि क्या कारण है, खली उन्होंने बताये कि हमें बताया गया है कि अभी वाकाउट करना हैं, इसलिए हम बाहर जा रहें.